हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। मेरे दो भाइयों ने कमेंट किया था, भाई Multimeter के ऊपर वीडियो बनाओ। तो इन दोनों का नाम है मेवालाल शाह और अविनाश गुनगुने। यार बहुत बहुत thank you, आप लोगों ने मेरे को एक कंटेंट दे दिया जिससे मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना पाऊँ और आप लोगों को कुछ नॉलेज मिल सके। तो आज की वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा Multimeter यूज़ करना सिखाऊंगा, बेसिक सिखाऊंगा, ज़्यादा हैवी नहीं, क्योंकि आप लोग कम उम्र के हो, इसलिए मैं आपको थोड़ा थोड़ा स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा और उम्मीद है आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ थोड़ी सी बेसिक नॉलेज दे देता हूँ Multimeter के बारे में। ये Multimeter सबसे बेसिक होता है, ठीक है। इससे महंगे महंगे भी आते हैं, आप अभी वो नहीं यूज़ कर पाओगे क्योंकि वो प्रोफेशनल यूज़ करते हैं, जो बड़े बड़े इलेक्ट्रीशियन और इंजीनियर होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं। तो चलो यार पहले स्टेप की ओर बढ़ते हैं। तो पहले स्टेप में आपको प्रोब लगाना होगा। इसका जो वायर होता है कनेक्टर, वो बहुत लोगों को नहीं पता कि कैसे लगाया जाता है सही तरीके से, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये तीन पॉइंट दिख रहे हैं और सबसे पहले वाले पॉइंट में हमें कुछ भी नहीं करना है। नीचे के जो दो पॉइंट दिख रहे हैं, बीच वाला पॉइंट पॉजिटिव है, ठीक है, और ऊपर वाला जो नीचे वाला है वो नेगेटिव है, माइनस का है, ये कॉमन बोलते हैं इसे। तो ज़्यादातर हम यहीं पे लगा के प्रोब को कोई भी सर्किट या फिर कोई चीज़ हम चेक करते हैं। वो जो तीसरा वाला है वो वो एम्पियर चेक करने के लिए होता है। जब हम एम्पियर चेक करते हैं किसी चीज़ का, या मोटर का हो गया, किसी और चीज़ का, बैटरी का हो गया, एम्पियर चेक करना होता है, तब हम ये रेड वाला जो है वो यहाँ लगाते हैं, ठीक है। इसके साथ दो प्रॉब मिलते हैं। स्टेप टू, तो सबसे पहले हम मैं आपको दिखाऊंगा डीसी वोल्टेज चेक करना। तो यहाँ पे देख रहे होगे 200 मिली एम्पियर, 2000 मिली एम्पियर, बीस, twenty volt, 200 volt, 1000 volt. आप इसमें देखो मार्किंग लगी हुई है, एरो बना हुआ है, तो आपको इसमें ज़्यादा झंझट नहीं होगा, परेशानी नहीं होगा। तो आप इसको सेट कर लें 20 पे, क्योंकि 20 से और 200 और 1000 के बीच में ही वोल्टेज होता है। 200 मिली एम्पियर और 2000 मिली एम्पियर का ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बैटरी चेक करके दिखाता हूँ जो कि निकल की है। इसके मैं दिखाता हूँ इसके चार्ज कितना है। तो ये 1.2 वोल्ट की बैटरी है, लेकिन इसमें चार्ज अभी बहुत ज़्यादा कम है, तो इसे आपको चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ये देख लो। उसी तरह मैं आपको एक 9 वोल्ट की बैटरी चेक करके दिखाता हूँ। ये है 9 वोल्ट की, काफ़ी हैवी। इसमें देखो पूरा वोल्टेज दिखा रहा है, 9 वोल्ट, 9 वोल्ट से ज़्यादा दिखा रहा है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, इस वजह से कभी कभार ऊपर नीचे हो जाता है। हमेशा Multimeter सही भी नहीं होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि मतलब वो गलत हो जाए, लेकिन सही होता है, ठीक ठाक होता है। उसके बाद मैं आपको एक बैटरी चेक करके दिखाता हूँ। ये मोबाइल की बैटरी है, इसमें आपको अगर प्लस माइनस पता करना है आप पता कर सकते हैं आराम से। देखो 3.7 वोल्ट आ रहा है, पूरा का पूरा आ रहा है इसमें। अगर ये बैटरी डाउन होती तो इसका वोल्टेज कम होता, ठीक है। इससे आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सा वो कौन सा कन, कौन सा कनेक्शन प्लस है, कौन सा माइनस है। अगली मैं आपको 12 वोल्ट की बैटरी चेक करके दिखाता हूँ। ये देखो इसमें समथिंग 11 वोल्ट आ रहा है, लेकिन ये 12 वोल्ट है। 3.7 वोल्ट की तीन बैटरियाँ लगी हैं, 12 वोल्ट की हैं। अभी चार्ज कम है इसमें थोड़ा, लेकिन आप चार्ज लगा लोगे तो ये फुल चार्ज हो जाएगा।
ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, ये वाला इसमें आप दो हज़ार एक हज़ार तक के वोल्ट चेक कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ट्वेंटी वोल्ट और टू हंड्रेड वोल्ट तक ही इस्तेमाल किया जाता है, ज़्यादा नहीं। तो आप बेसिक ही यूज़ करो, बेसिक ही समझो, ठीक है ना, ज़्यादा उधर इधर उधर में के चक्कर में मत पड़ना, ठीक, ओके। अब बढ़ते हैं स्टेप थ्री की तरफ। स्टेप थ्री में हमने स्टेप टू में वोल्टेज चेक कर लिया, अब स्टेप थ्री में हम रजिस्टर चेक करेंगे कि रजिस्टर कौन सी वैल्यू के हैं। आप मान लो आपने बहुत सारे रजिस्टर खरीद लिए पर आपको उसकी वैल्यू नहीं पता, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप रजिस्टर कैसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ओम का साइन ये दिख रहा है, यू यू बना हुआ है, तो ये पूरा रजिस्टर का है सेक्शन। यहाँ पे आप टू थाउजेंड के तक आराम से रजिस्टर चेक कर सकते हैं। तो मेरे पास ये तीन चार रजिस्टर पड़े हुए हैं, मुझे इनकी वैल्यू नहीं पता, तो हम इस Multimeter से चेक करके देखेंगे कि इनकी वैल्यू, असली वैल्यू क्या है। मुझे नहीं पता ये कितनी वैल्यू है, हंड्रेड की है कि वन थाउजेंड की है कि टू टू थाउजेंड की है, ठीक है। चलो चेक करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक चेक कर रहा हूँ, मैं सेट कर लिया मैंने सबसे कम वाले रजिस्टर पे। तो यहाँ पे देखो टू हंड्रेड ओम पे मैंने सेट किया है, तो अभी ये नाइन्टी सेवन दिखा रहा है, मतलब ये जो हमारा रजिस्टर है ये हंड्रेड ओम का है, हंड्रेड ओम का रजिस्टर है। इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता, आप इसको जैसे मर्जी लगा सकते हो, उल्टा सीधा जैसे लगा सकते हो, आपको ये सेम वैल्यू दिखाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे दूसरा रजिस्टर चेक कर रहा हूँ, मैंने उसी two hundred two hundred ohm पे सेट कर रखा है। देखो अभी कोई वैल्यू नहीं दिखा रहा, तो मैं डायल को जो है थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा। अभी तो कुछ भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। अभी मैंने टू हंड्रेड पे सेट कर रखा है, अभी मैंने इसका एक पॉइंट बढ़ा दिया है, तो अभी देखो ये nine nine thousand eighty seven दिखा रहा है, मतलब ये वन थाउजेंड ओम का है, मतलब वन के का रजिस्टर है ये, ठीक है ना। इससे आप आसानी से पता कर सकते हो कौन सा रजिस्टर सही है कौन सा नहीं सही है। उसके बाद ये आखिरी वाला रजिस्टर मैं चेक करके दिखाता हूँ। तो ये देखो इसमें कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा, कुछ भी पता नहीं चल रहा, ठीक है। तो मैंने इसे एक पॉइंट बढ़ा दिया, ठीक है, डायल मैंने इसका बढ़ा दिया है। तो अभी देखो ये दिखा रहा है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है, मतलब ये टेन के का रजिस्टर है, मतलब सॉरी हाँ टेन के का रजिस्टर है, टेन थाउजेंड ओम है, तो ये टेन के का रजिस्टर है, ठीक है। उम्मीद है जो मैं समझा रहा हूँ आप लोगों को आराम से समझ में आ रहा होगा। यार कोई गलती हो जाए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताना, और मुझे यही बताना कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ जल्दी से, ठीक। तो देखो रजिस्टर मैंने चेक कर दिया, इसमें आप टू थाउजेंड के तक रजिस्टर चेक कर सकते हो आराम से। टू थाउजेंड के का मतलब होगा दो लाख, दो लाख ओम तक आप रजिस्टर आराम से चेक कर सकते हो, आपको कोई परेशानी नहीं होगी इसमें। अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं, स्टेप फोर।
मैंने आपको दो स्टेप, दो तीन स्टेप बता दिए, तीन स्टेप बता दिए, चौथे स्टेप की ओर बढ़ते हैं। तो ये है ट्रांजिस्टर चेक करने का। ट्रांजिस्टर चेक करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें देखो ई बी सी लिखा हुआ, मतलब इसकी फुल फॉर्म होती है एमीटर बेस कलेक्टर, ठीक है। और ट्रांजिस्टर जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एन पी एम और पी एन पी। तो उसको अगर आपको चेक करना है तो आपको H F, H F E पे सेट करना पड़ेगा, तब आप चेक कर पाओगे, उसकी असल वैल्यू आप लोगों को पता चल जाएगी। तो एन पी एम और पी एन पी दो तरह के होते हैं, इनकी फुल फॉर्म मैंने बता दिया, एमीटर बेस कलेक्टर, ठीक है। तो अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप कौन कौन सा ट्रांजिस्टर चेक कर सकते हो। आप B C five four seven, B C five five seven, B C five four eight, आप जितनी वैल्यू है, जितनी भी ट्रांजिस्टर की वैल्यू है, सारी की सारी आप इसमें चेक कर सकते हो आराम से, आपको कोई परेशानी होगी, परेशानी नहीं होगी। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूँ, इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत रेयर चांस होता है कि इसकी ज़रूरत पड़े, क्योंकि जो ट्रांजिस्टर होता है उन पे इनकी वैल्यू लिखी होती है कि ये कितनी वैल्यू के हैं। जैसे अब जैसे ट्रांजि वो रजिस्टर है उन पे नहीं लिखी होती है वो कितनी वैल्यू के है, तो हमें चेक करना पड़ता है, पर ट्रांजिस्टर पे लिखा होता है। अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अगले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा आप डायोड वगैरह कैसे चेक कर सकते हैं। डायोड, एलईडी, वायर, बटन, आप अगर आपको चेक करना है तो ये जो डायोड का साइन दिख रहा है, ये जो एरो का साइन दिख रहा है, इसके बीच में डंडी खींची हुई है, तो ये डायोड का साइन होता है। आपको पहले बता दूं, अगर आपको कोई भी चीज़ चेक करनी है, जैसे एलईडी, डायोड वगैरह चेक करना है, किसी भी तरह का डायोड चेक करना है, तो आप इस पर सेट कर सकते हैं डायल को, उसके बाद आप चेक कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको एक एलईडी चेक करके दिखा रहा हूँ। ये मेरे पास थ्री एम एम की एलईडी है, तो ये ऐसे में बहुत सारी एलईडी होती हैं, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि ये एलईडी हमारी सही है कि नहीं सही है। वैसे तो हालांकि आप बैटरी से भी चेक कर सकते हैं, बहुत कम लोग यूज़ करते हैं ऐसे तरीका, लेकिन मैं आप लोगों को बेसिक बता रहा हूँ। तो अभी ये हमारी, अभी ये मतलब करंट फ्लो हो रहा है, मतलब ठीक है हमारी ये एलईडी ठीक है, एलईडी जल रही है, बहुत धीमी जल रही है, आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा इसमें, मुझे पता है, लेकिन मैं कह रहा हूँ इसमें आप लोगों को आराम से दिख जाएगा, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी अगर आप खुद चेक करोगे तो। अभी मैंने बहुत जूम करके दिखाया तब भी आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा इसमें, लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट काम करेगा, ठीक। उसके बाद मैं आपको एक डायोड चेक करके दिखाता हूँ। ये चार हज़ार सात का डायोड है, इसकी पहचान ये होती है, तो ये देखो यहाँ पे ये जो डार्क साइड है ये सिल्वर कलर की, ये माइनस है, माइनस वाला पॉइंट होता है ये, और बाकी का जो हिस्सा है वो पॉजिटिव है। इसकी पहचान ये होती है कि सिर्फ एक तरफ से वोल्टेज फ्लो करता है, बस करंट फ्लो करता है। तो अभी मैंने सेम टू सेम प्लस का प्लस में, माइनस का माइनस में लगा रखा है, तो अभी हमारा जो डायोड है वो सही दिख रहा है। तो अभी इसको चेक करने के लिए हम दूसरी साइड भी चेक करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इस, ये देखो, ये देखो यहाँ पे, अभी मैं इसको दूसरी साइड चेक करूँगा, दूसरी साइड में चेक करूँगा इसको।
तो ये देखो हमारा कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा है, मतलब अपना डायोड बहुत ज़्यादा सही है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इससे किसी भी तरह का डायोड वगैरह चेक कर सकते हैं, डायोड, एलईडी और वायर चेक कर सकते हैं आप, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अगला स्टेप है ये टेन एम एम्प लिखा है जहाँ पे, इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपको जैसे मोटर वगैरह के एम्पियर देखने हैं कि वो कितने एम्पियर के हैं, तो आपको सबसे पहले ये जो प्रोब दिख रहा है, ये रेड वाला जो है, ये आपको तीसरे वाले में सेट करना पड़ेगा, तब आप चेक कर पाओगे कि मोटर की एम्पियर क्या है, कितने एम्पियर की होती हैं। कोई भी आप मोटर चेक कर सकते हैं। स्टेप सेवन की ओर बढ़ते हैं, अगले स्टेप की ओर। ये देखो यहाँ पे मिली एम्पियर में आप जैसे मान लो किसी सर्किट का एम्पियर आपको चेक करना है, ठीक, तो इसके लिए आपको सर्किट की ज़रूरत पड़ेगी, पर सर्किट अभी मेरे पास है नहीं तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता। वैसे भी इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं है, बहुत कम और रेयर यूज़ करना पड़ता है इसका। तो यहाँ पे 200 मिली एम्पियर और 220 मिली एम्पियर और 2000 मिली एम्पियर तक के दिखा रहे हैं, तो आप इसे आराम से चेक कर सकते हैं। अभी मैं बिना सर्किट के आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। मेरे पास कोई सर्किट नहीं है, मैं सेम आपको एलईडी चेक करके दिखाता हूँ। आपको नहीं पता ये एलईडी कितने मिली एम्पियर की है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो अभी ये कुछ भी नहीं दिखा रहा, कुछ भी नहीं दिखा रहा, मतलब ये अभी किसी काम की नहीं है। जब तक इस पर सर्किट नहीं बना के चेक करोगे तब तक आप इसमें पता नहीं कर सकते कि ये कितने मिली एम्पियर की है, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। यार आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरा सेकंड चैनल है व्लॉग का, अगर आपने नहीं सब्सक्राइब करा तो जाके सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, ठीक है। और उसमें नए नए वीडियो मैं डालता रहता हूँ, लेकिन अभी मैं कुछ टाइम से नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे पास इंटरनेट पैक ख़त्म हो चुका है, ठीक है। और जल्दी मैं रिचार्ज कर लूँगा तो जल्दी ही मैं उस पर भी वीडियो बनाना स्टार्ट कर दूँगा। तो अभी देखो हमारा जो, जो ये वाला सेक्शन है ये तो कंप्लीट हो गया। आखिरी स्टेप की ओर बढ़ते हैं। आखिरी सबसे डेंजर है ये वाला स्टेप। मैंने सारे स्टेप आप लोगों को बता दिए। अब आखिरी स्टेप है एसी वोल्ट चेक करना। आप कम उम्र के हो, मैं तो कहूँगा आप एसी वोल्ट ना ही चेक करो। ये उनके लिए है जो 20 से 25 साल की उम्र के हैं टीनेजर्स, उनके लिए है। तो मैंने आपको सारा स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। आप इसमें 200 वोल्ट से साढ़े सात सौ वोल्ट तक आप चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको चेक करके नहीं दिखा रहा हूँ। तो बस यार आज के लिए इतना काफ़ी है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक मार के चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, अपना ध्यान रखना। Take care, bye.